फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल electro device पे। आज अपन देखने वाले हैं कि magnetic rod जो है वो कैसे ख़राब होता है, उसको कैसे रिप्लेस करें। ठीक है, अभी मैं कॉपी दिखाता हूँ, आप कॉपी देख लो। ये इस तरीके से कॉपी आ रही थी, ये इस तरीके से कॉपी आ रही थी, बहुत लाइट आ रही थी और बीच-बीच में गैप भी दे रहा था, लाइनें भी आ रही थी। तो हमने देखा कि सब कुछ चेक करने के बाद मुझे पता चला कि इसका जो magnetic rod है ना वो बहुत ख़राब हो चुका है। अभी कैसे ख़राब होता है मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख लो, बहुत सारी ऐसी लाइनिंग आपको दिखेगी magnetic rod पे। यदि ऐसे ब्लैक कलर जो है, ये जो ब्लैक कलर था ये पूरा सफ़ेद, पूरा प्लेन है तो ठीक है, नहीं है तो फिर ये magnetic rod ख़राब हो चुका है। अभी इस magnetic rod को चेंज करना है, उसके साथ साथ अपन tonar भी साफ़ करेंगे। यदि tonar साफ़ नहीं करेंगे तो पूरा पुराना tonar जो इफिशियंसी देगा वो कितना दे रहा है, कैसे दे रहा है, हमें मालूम नहीं रहेगा। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले पूरा tonar बाहर निकाल के वो पूरा बॉक्स खोलना पड़ेगा, तब जाके वो magnetic rod निकलेगा। और ये जो पुराना tonar है ना, इसको निकाल फेंक देंगे। यदि आपने करंटली नया tonar डाला है तो ठीक है, आप उसको रीयूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे पूरा का पूरा tonar फेंक रहा हूँ क्योंकि मुझे अपने रॉड का जो magnetic rod है उसका इफिशियंसी कितना मिल रहा है, कैसे मिल रहा है, वो सब चेक करना है। तो पहले इसके सभी नट बोल्ट निकाल लेंगे। जब तक मैं ये पूरा बॉक्स खोल देता हूँ तब तक आप लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दो, ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको फिर से मिले और वो भी जल्द ही मिल जाए। इस तरीके से खोला जाता है। आप देख लो पूरी तरीके से कि कौन-कौन से नट बोल्ट मैं खोल रहा हूँ, कहाँ कहाँ से मैं कौन सा नट बोल्ट, क्योंकि कुछ-कुछ नट ऐसे होते हैं कि बहुत डीप में रहते हैं तो दिखाई नहीं देते। हमें लगता है कि हमने पूरे नट बोल्ट खोल लिए, पूरे पूरे के पूरे स्क्रूज खोल लिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। कुछ स्क्रू जो है वो बहुत ही अंदर छुपे हुए रहते हैं, उसको खोलना थोड़ा कठिन हो जाता है। तो ये लॉक भी रहते हैं ऐसे, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि जल्दबाजी में अपन बहुत ज़्यादा जोर लगा के ना खींच लेते हैं, लेकिन उसके कारण ये जो छोटे-छोटे लॉक है वो टूट भी जाते हैं।
तो ये अपना magnetic rod है, अभी उसको खोलने का टाइम आ गया। ये ऊपर वाला जो ब्लेड है ना, जो अभी खुलवा रहे हैं हम लोग, ये जो पार्ट है ना, यही है जो tonar को magnetic rod पे नियंत्रित करता है। नियंत्रित यानी कि कितना amount of toner magnetic rod पे जाना चाहिए, उतना वो डिसाइड करता है। अभी टाइम है गियर बॉक्स खोलने का, क्योंकि गियर बॉक्स नहीं खोलेंगे तो फिर ये जो बाकी का चीज़ें हैं वो नहीं निकल पाएगा। ध्यान रखना है जब भी आप गियर बॉक्स खोलो तो उसका एक पहले फ़ोटो निकाल के रखो, ताकि आपको पता चले कि कौन सा गियर कहाँ लगा हुआ था। कभी कभार ऐसा भी हो जाता है अपन पूरा खोल लेते लेकिन गियर बॉक्स कहाँ कौन सा क्या है वो पता ही नहीं चलता। पहले आपको पूरा डिसमेंटल करने से पहले एक फ़ोटो निकाल के रखना है ताकि आपको पता चले कि कौन सा गियर कहाँ लगा हुआ था। इसमें बेरिंग्स भी होते हैं, जैसे मैंने पहला वाला बेरिंग निकाला है, ऐसे चार बे, तीन बेरिंग होते हैं, दो magnetic rod के लिए और एक ऊपर के लिए। ये बहुत छोटी-छोटी चीज़ होते हैं जो आपको आराम से खोलना पड़ेगा। यह यह video बहुत ही लंबा होने वाला है, क्योंकि जो गियर्स है वो किस तरीके से मैं खोलता हूँ, magnetic rod किस तरीके से निकलता हूँ, ये सब स्टेप बाय स्टेप मैंने दिखाया है। कोई भी कटावट उसमें नहीं की है ताकि वो फटाफट से दिख सके। मैंने हर एक चीज़ दिखाई है यहाँ पे कि कौन सी चीज़ कितना टाइम लगता है, कभी-कभार कितना दिक्कत देता है निकालने के लिए। यदि अपने पास कोई टूल्स नहीं रहे तो मैं सिर्फ स्क्रू ड्राइवर से कैसे खोल रहा हूँ उसको, वो सब चीज़ें यहाँ पे मैंने दिखा दिया है। यदि आपके पास आ, कोई छोटी मोटी मतलब कोई टूल्स नहीं है तो सिर्फ आप एक स्क्रू ड्राइवर से भी उसको खोल सकते हो। उसके साथ साथ आपको एक टेस्टर की भी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि टेस्टर के जो टिप है ना, उसका जो साइज़ है वो मायने रखता है अपने खुलवाने के लिए, अपना बॉक्स खुलवाने के लिए वो मायने रखता है, क्योंकि टेस्टर का जो साइज़ है वो छोटा रहता है तो वो कहीं पे भी लग जाता है, एडजस्ट हो जाता है। ये देखो यहाँ से मैंने गियर्स निकाले, बेरिंग्स निकाले।
ये दोनों साइड से मैंने बेरिंग्स निकाले। ये है अपना magnetic rod जो डैमेज हो चुका है, ठीक है। अभी इस बॉक्स को ना, ये जो बॉक्स है इसको पूरा साफ करने का टाइम आ गया। ये पूरे गियर्स निकाल के उसको क्लीन करने का टाइम आ गया। मैं पूरे गियर्स निकाल के उसको क्लीन करता हूँ। ये जो बेरिंग है थोड़े जाम हो चुके हैं, तो मैंने क्या किया कि जो गाड़ी का पेट्रोल है उससे उसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया, उसको फ्री कर लिया, ठीक है। आप ये आप इसकी जगह थिनर भी यूज़ कर सकते हो, या फिर कोई भी क्लीनिंग है, जैसे कोरिजन का एक नया ये आता है, स्प्रे आता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। मैंने उसको पेट्रोल से साफ़ किया है। ये हमारा magnetic rod है जो नया वाला है। ये इसका अमाउंट जो है वो लगभग आता है 2000 से 4000 के बीच में, 2000 से 4000 के बीच में आएगा। इंडिया में अलग-अलग जगह पे अलग-अलग रेट मिलेंगे आपको, तो वो उसके हिसाब से। लेकिन इसका जो रेट है, उसका जो प्राइस है, जो ओरिजिनल जो मिलता है मार्केट में, उसका 2000 से 4000 के बीच में ही आएगा। ज़्यादा से ज़्यादा यदि रेट बढ़ जाए तो 5000 तक चला जाएगा, लेकिन उससे आगे नहीं जाएगा। 5000 मतलब मैक्सिमम प्राइस होगा उसका। यदि ओरिजिनल है तो वो चार साढ़े चार तक जाएगा। यदि आपको लोकल ही मार्केट में चाहिए लोकल, तो पंद्रह सौ सोलह सौ का भी मिल जाएगा आपको, जो लोकल होता है। वो किसी कंपनी का नहीं रहता है, लोकल पीस होता है वो। अभी मैंने ये पूरा बॉक्स वगैरह सब साफ़ कर लिया है। अभी टाइम है उसको लगाने का। पहले मैंने उसके बेरिंग डाल दिए और चेक कर लिए कि प्रॉपर लग रहा है कि नहीं लग रहा है, कुछ इफेक्ट है या नहीं, कोई दिक्कतें आ रही है कि नहीं आ रही, वो सब मैं चेक किया। अभी उसमें बाकी के सब चीज़ें मैं लगा रहा हूँ, बुश वगैरह उसके लगा रहा हूँ।
यहाँ पे ना आपको जो बुश लगाओगे आप या फिर कोई उसके छोटे मोटे गियर्स लगाओगे तो आपको दिक्कत जाएगा थोड़ा लगाने के लिए। निकालने के लिए तो कोई दिक्कत नहीं हुआ, लेकिन लगाने के लिए आपको दिक्कत जा सकता है। तो ध्यान से मैंने जैसे कहा था कि आपको फ़ोटो निकाल के रखना है, तो फ़ोटो निकाल के पहले रखो ताकि आपको पता चले कि किस तरीके से वो लगा हुआ था, बस उसी तरीके से आपको लगना है। यदि आपको इतना सारा झंझट करने में परेशानी हो रही है तो आप किसी टेक्नीशियन को भी बुला सकते हो, वो टेक्नीशियन आपको अच्छी तरीके से निकाल के पूरा लगा के देगा। मैं तो मैक्सिमम रिकमेंडेड कर सक करता हूँ कि आप टेक्नीशियन को ही बुलाओ, लेकिन आपके आजू-बाजू के एरिया में टेक्नीशियन नहीं है और आपको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट काम है या फिर बहुत सारी xerox वगैरह निकालनी है और बहुत ही जल्दी निकालना है, तो आप मेरे videos देख के ना वो ट्राई कर सकते हो, या फिर आपको सीखना है तब भी आप ट्राई कर सकते हो। लेकिन आप यदि प्रोफेशनल काम करने वाले हो या फिर पूरा प्रोफेशनली आपको हैंडल करना है तो फिर आपको टेक्नीशियन को ही बुलाना पड़ेगा। मैं तो रिकमेंड करूँगा कि आप टेक्नीशियन को ही बुलाओ। अब ये मेरा magnetic rod लग चुका है यहाँ पे। अभी टाइम है उसके गियर्स वगैरह डालने का। अभी यहाँ पे देखो, मैंने कोई भी videos नहीं निकाला था, तो जिसके कारण मुझे भी दिक्कत हो रही थी कि कौन सा गियर कहाँ होगा। अभी ठीक है, मैंने एक दो बार खोल चुका हूँ तो मैंने videos नहीं निकाले थे, फ़ोटोज़ नहीं निकाले थे, तो मुझे ढूंढना पड़ा था कि कौन सा गियर कहाँ हुआ था, कहाँ लगा हुआ था, उसको किस तरीके से मुझे लगाना है, वो मैं सब टेस्ट कर रहा था। अभी ये साफ़ करने के बाद ना गियर लगा के आप पहले ये इसको टेस्ट कर सक के टेस्ट कर लेना है कि वो सब चीज़ें घूम रही है कि नहीं घूम रही है, या फिर उनको दिक्कत जा रही है घूमने के लिए। यदि मानो कि वो नहीं घूम रहा है तो ढूंढना पड़ेगा कि क्यों नहीं घूम रहा है, कौन सा गियर टूटा हुआ है, क्या हुआ है कि नहीं घूम रहा है। ये घूमने का कारण यह है कि वो टूनर जो है ना, वो पीछे वाला टूनर आगे ढकेलता है, मतलब आगे ढकेलते ढकेलते अपने ड्रम बॉक्स का जो टूनर है ना, पूरा का पूरा magnetic rod पे आता है। तो वो घूमना ज़रूरी है, नहीं घूमेगा तो फिर जहाँ पे टूनर है, मतलब बीच वाला जो टूनर, वो बीच वाला ही रहेगा और जो magnetic rod के पास टूनर है वही लगेगा, उतना ही लगेगा। फिर से आपको हिला के उसको लगाना पड़ेगा। इससे अच्छा है कि आप पहले चेक कर लो कि प्रॉपर तरीके से हर एक गियर घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है।
इसमें से हर एक गियर अपना अपना रोल कॉल निभाता है, तो फिर आपको चेक करना पड़ेगा कि सभी गियर घूम रहे हैं कि नहीं घूम रहे। अभी मैंने लगा लिया है, अभी काम है इसके ऊपर का पूरा कवर जो है वो बंद करना। ये लास्ट वाला ब्लेड है जो नियंत्रित करता है कि कितना toner magnetic rod पे होना चाहिए। यही मेन है। यदि इसके ऊपर कोई क्रैचेस वगैरह आ गए तो फिर मान लेना कि ये चीज़ जो है वो ख़राब हो गई। इसको सेपरेटली आप परचेस नहीं कर सकते, पूरे बॉक्स के साथ आएगा। यदि मिलता है तो बहुत ही अच्छा है, नहीं मिलता है तो फिर इसके ऊपर यदि इस ब्लेड के ऊपर यदि क्रैश आ गए तो फिर आपको पूरा बॉक्स ख़रीदना पड़ेगा जो magnetic rod के साथ आता है। लेकिन मेरा यहाँ पे सिर्फ magnetic rod डैमेज हो गया था, ब्लेड को कुछ नहीं हुआ था। ये प्लास्टिक का जो कवर है ना, यदि बहुत पुराना हो चुका है अपना magnetic rod का बॉक्स, ये जो tonar box है वो बहुत ही पुराना हो गया, तो फिर ऐसे छोटी मोटी चीज़ें ना टूट सकती है। ये प्लास्टिक का जो पार्ट्स है ना वो टूट सकता है, इसीलिए आराम से लगाना है। अभी ये मेरा बॉक्स लग चुका है, पूरी के पूरी पूरा रेडी है।
इसमें एक सेंसर है जो बताता है कि tonar है या नहीं, लेकिन वो मैक्सिमम काम नहीं करता है। मतलब बहुत सारे मैंने tonar box देखे हैं जिसमें सेंसर का जो डिवाइस है वो तो रहता है लेकिन प्रॉपर काम नहीं करता। कभी दिखाता है tonar है, कभी दिखाता है tonar नहीं है। तो मैं उसके ऊपर भरोसा नहीं रखता, जिसके कारण मैंने इसके अंदर का जो पिन है ना वो निकाल के रख दिया, क्योंकि वो कभी कभार एरर भी देता है। तो इससे अच्छा है कि यदि आपका बॉक्स पुराना हो चुका है तो उस पिन के जो कनेक्टर है वो उसको निकाल लो। अभी यहाँ पे मैंने एक सुप्रीम का tonar box, tonar लेके आया है। जब भी मैं जब भी ध्यान रखना कि कोई भी tonar लेके आओ तो आपको इस तरीके से शेक करना है। यदि आप शेक नहीं करोगे तो वो tonar का जो है ना एक छोटा सा गड़ा बन के रखता था, मतलब पत्थर जैसा बन जाता है। पत्थर जैसा भी नहीं, उसको क्या बोल सकते हैं अपन, आ, एक छोटे से आ, जैसे मिट्टी का एक आ, बड़ा सा गोल हो जाता है ना, वैसा बन जाता है वो। उसको शेक करने के बाद, उसको प्रॉपर करने के बाद अभी इसमें डालने का टाइम है। ये पूरा का पूरा आपको नया ही डालना पड़ेगा, क्योंकि पुराना वाला कितना इफिशियंसी देगा इसका कोई गारंटी नहीं। हमें प्रॉपर इफिशियंसी चेक करना है तो नया ही पॉकेट डाल दो और देखो कि कॉपी किस तरीके से आती है। लगे तो आप वो पुराना जो tonar है वो बाद में भी डाल सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अभी डाले, उसको स्टोर करके भी रख सकते हो किसी बॉक्स में, और जब ज़रूरत पड़े, यदि आपको लगता है कि वो नया tonar था जो मैंने निकाल के रखा है, तो उसको बाद में भी यूज़ कर सकते हो। अभी टाइम, अभी देख सकते हो आप किस तरीके से ये magnetic rod पूरा का पूरा ब्लैक हो चुका है। इस तरीके से दिखना चाहिए। यदि बा आपका magnetic rod इस तरीके से नहीं दिख रहा है, आपका इस तरीके से नहीं चिपक रहा है tonar, तो ध्यान रखना कि आपके magnetic rod जो है वो कभी ना कभी आपको बदलाना पड़ेगा, उसका टाइम हो चुका है। अभी आप कॉपी देख सकते हो, पुरानी कॉपी बहुत लाइट थी। अभी मैं कॉपी निकाल के दिखा देता हूँ। ये पुरानी कॉपी है और ये जो है नई वाली कॉपी। magnetic rod बदलाने के बाद इतना डार्क हो चुका है, इतना डिफरेंस आ गया उसमें। ये देखो, ये ओरिजिनल वाली और ये उसकी कॉपी और ये पुरानी वाली जो इसके नीचे रखी हुई है।